चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस लाल बटन को दबाएं और साथ में दबाएं इस बेल के बटन को भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए।
Namaskar dosto, मैं विक्रम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Vk math पर। तो आज का जो ये वीडियो दोस्तों Indian Army GD की Reasoning के लिए दिशा परीक्षण डायरेक्शन टेस्ट का पार्ट फर्स्ट है, जिसमें हम इसका basic concept समझने वाले हैं। तो इससे पहले के वीडियो में दोस्तों हमने सांकेतिक भाषा कोडिंग डिकोडिंग का जो टॉपिक है Reasoning का, वो हमने क्लियर किया है, उसके basic concept के बारे में बताया, उसके क्वेश्चन भी हमने सोल्व किए हैं। तो अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो दिशा परीक्षण है, जो डायरेक्शन टेस्ट है, इसका बेसिक हम यहाँ पर समझते हैं। तो डायरेक्शन टेस्ट से संबंधित क्वेश्चन सोल्व करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो हमें कागज पर दिशाओं का ज्ञान होना जरूरी है कि दिशाएं कौन सी है, जैसे उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, ये कागज पर हम किस प्रकार से बनाते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो दिशाओं के बारे में हम जानते हैं। तो दिशा के ज्ञान के लिए दोस्तों जैसे यहाँ पर एक बिंदु से मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर एक बिंदु है। अब उत्तर दिशा जो होगी वो दोस्तों हमेशा ऊपर की ओर होगी। यहाँ से देखिए ऊपर की ओर कौन सी दिशा है, उत्तर दिशा, ठीक है। और उत्तर दिशा के ठीक नीचे होगी दक्षिण दिशा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों पूर्व दिशा की हम बात करें तो यहाँ पर देखिए ये बिंदु है, इसके इधर होगा लेफ्ट साइड, इधर होगा राइट साइड, तो हमेशा राइट साइड की तरफ है जो क्या दिशा होगी, पूर्व दिशा, ठीक है। और इसके ठीक विपरीत यहाँ पर हो जाएगी पश्चिम। अब यहाँ पर दोस्तों कभी कभी इनके बीच की जो दिशाएं हैं, जैसे यहाँ पर देखिए उत्तर से हम देखें तो उत्तर और पूर्व के बीच में कौन सी दिशा होगी, यहाँ पर यहाँ पर दिशा हो जाएगी दोस्तों उत्तर पूर्व, ठीक है। तो इससे भी हमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जब भी बीच की दिशा की बात होगी तो यहाँ पर देखिए उत्तर और पूर्व के बीच में है तो ये दिशा हो जाएगी उत्तर पूर्व। अब यहाँ पर देखिए पूर्व और दक्षिण के बीच में है तो इसे हम कहेंगे दक्षिण पूर्व। और यहाँ पर देखिए ये है दक्षिण पश्चिम, तो इसके बीच की जो दिशा होगी वो हो जाएगी दक्षिण पश्चिम। और यहाँ पर देखिए उत्तर पश्चिम के बीच की जो दिशा होगी वो क्या हो जाएगी, उत्तर पश्चिम। तो इस प्रकार से दोस्तों दिशाओं के बारे में हमें पता होना चाहिए, तभी हम आगे क्वेश्चन सोल्व कर पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है जिसमें हमें इस प्रकार से दिया जाता है, जैसे कोई व्यक्ति है इतने किलोमीटर इस दिशा में चलता है, बाद में वह बाईं ओर मुड़ता है या दाईं ओर मुड़ता है, तो मुड़ने के जो संकेत है वो भी हमें पता होने चाहिए। जैसे यहाँ पर दोस्तों देखिए पहले हम दायां मोड़ के लिए देखते हैं, तो जैसे मान लीजिए ये कोई व्यक्ति है, यहाँ से इस बिंदु से चलता है, मान लीजिए उत्तर दिशा में कितने ही किलोमीटर या मीटर चलता है, बाद में वह दाईं ओर मुड़ता है। तो दाईं ओर के लिए यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों जो बाईं ओर है वो इधर है और दाईं ओर इधर है। जैसा कि यहाँ पर मैंने आपको बताया उत्तर दिशा यहाँ है तो बाईं ओर पश्चिम होगा, दाईं ओर पूर्व होगा, ठीक है। तो दाईं ओर इधर होगा। अब हमें कहा जाता है कि ये दस मीटर चलता है, उसके बाद में दाईं ओर मुड़ता है, तो ये किधर मुड़ेगा, इधर की तरफ मुड़ेगा दाईं ओर, ठीक है।
बाद में दोस्तों मान लीजिए आपको कहा जाता है कि ये पांच मीटर चलता है, फिर से दाईं ओर मुड़ जाता है, तो यहाँ पर दोस्तों देखिए दाईं ओर किधर की ओर होगा। यहाँ पर देखिए अभी ये इधर मुड़ा है तो इसका मुंह है किधर हो गया है, यहाँ पर दोस्तों पूर्व की ओर, और इसका ये बायां है और इसका ये दायां है, ठीक है। तो दाईं ओर इसे मुड़ना है तो इधर ये मुड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फिर से हमें कहा जाए कि और दाईं ओर मुड़ के चलता है, तो यहाँ पर अब देखिए इसका मुंह है जो दक्षिण में है और ये इसका बायां हो गया, ये इसका दायां हो गया, तो दाईं ओर मुड़ेगा ये इधर की तरफ, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों दायां मोड़। अब देखिए बायां मोड़ के लिए हमें क्या करना होता है, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है यहाँ से बिंदु से चलता है उत्तर की ओर चलता है, ठीक है, तो इधर चलेंगे। यहाँ पर आपको कहा जाए कि पूर्व की ओर तो इधर चलेंगे, दक्षिण की ओर तो इधर और पश्चिम की ओर तो इधर, ठीक है। तो ये देखिए उत्तर की ओर मान लीजिए चलता है दो किलोमीटर, ठीक है। इसके बाद में ये बाईं तरफ मुड़ता है तो इसका देखिए बायां इधर होगा, दायां इधर होगा, तो बाईं ओर मुड़ गया। फिर से कहा जाए कि अब बाईं ओर मुड़ेगा तो दायां देखिए इसका ये है, बायां ये है, तो बाईं ओर मुड़ेगा, ठीक है। अब देखिए फिर से बाईं ओर मुड़ने को कहा जाए तो बायां इसका ये है, दायां ये है, तो इधर की ओर मुड़ेगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों बायां और दायां मोड़, इसका भी हमें ध्यान रखना है जब हम क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद में देखिए जो दूरी तय की जाती है वो हमें इसमें पूछा जाता है। देखिए इसके लिए जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, यहाँ से वो पूर्व की ओर चलना प्रारंभ करता है और पूर्व की ओर वो चलता है तीन मीटर, ठीक है। इसके बाद में हमें कहा जाता है कि वह बाईं ओर मुड़ता है, तो बायां देखिए इसका इधर होगा, दायां इधर होगा, तो बाईं ओर मुड़ता है। यहाँ पर मान लीजिए चलता है चार मीटर, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों मान लीजिए हमें पूछा जाता है कि उसके प्रारंभिक बिंदु से वह अब कितनी दूरी पर है, तो यहाँ पर देखिए प्रारंभिक बिंदु ये था, यहाँ पर वो अभी है, तो इससे हमें यहाँ तक की दूरी ज्ञात करनी है। इसे हम नाम दे देते हैं, जैसे पहला बिंदु ए था, दूसरा बी और तीसरा सी, यानी कि हमें एसी की लंबाई ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर देखिए ए से वह बी तक चला, बी से सीधा सी की तरफ गया, तो यहाँ पर जो कोण बनेगा वो बनेगा 90 डिग्री का, भुजा हो जाएगी कर्ण और ये हो जाएगा आधार और ये हो जाएगा इसका लंब, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम जो है, पाइथागोरस प्रमेय, उसी के आधार पर हम इसकी जो लंबाइयां हैं वो ज्ञात करेंगे, जो दूरी हमें दी गई है वो ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये दूरी हमें ज्ञात करनी है, तो ये दोस्तों कर्ण है और कर्ण का स्क्वायर देखिए किसके बराबर होता है, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक है। तो इन दोनों का स्क्वायर करके हम जोड़ देंगे। देखिए आधार तीन है तो तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, प्लस लंब यहाँ पर चार है तो चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, सोलह और नौ हो जाएगा दोस्तों पच्चीस। अब यहाँ पर हमें कर्ण चाहिए केवल, स्क्वायर हम हटाएंगे तो पच्चीस का स्क्वायर रूट निकाल देंगे, कितना हो जाएगा पांच मीटर। तो इस प्रकार से दोस्तों दूरी हम ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पर यह जरूरी नहीं है कि आपको यही दूरी पूछी जाए, यहाँ से दोस्तों बी सी की लंबाई पूछी जा सकती है, ये आपको दिया जा सकता है या ये आपको दिया जा सकता है, ये भी आपको दिया जा सकता है और यहाँ पर बी सी को पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन में ध्यान रखना है कि क्या पूछा गया है और कैसे उसे ज्ञात करना है, ठीक है।
तो यहाँ पर दोस्तों देखिए कर्ण के लिए तो हो जाएगा आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। आधार के लिए देखिए क्या होगा, लंब का स्क्वायर जो है वो कर्ण के स्क्वायर में से हम घटा देंगे तो आधार का स्क्वायर बराबर हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर, ठीक है। इसी प्रकार से लंब का स्क्वायर हमें ज्ञात करना हो या लंब ज्ञात करना हो तो कर्ण के स्क्वायर में से हम आधार का स्क्वायर घटा देंगे, ठीक है। तो ये इसके फॉर्मूला जो एक ही फॉर्मूला कर्ण के स्क्वायर से बनते हैं और इस फॉर्मूला में हम मान रख के क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों कुछ बातें और है जिन्हें हमें ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन को सोल्व करना है। जैसे यहाँ पर दोस्तों आपको दिया जाता है कि कोई व्यक्ति है जो दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके खड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दक्षिण दिशा कौन सी है, जैसा कि ये मैंने बनाया है इस प्रकार से आपको भी बना लेना है। ये हो जाएगा उत्तर, ये हो जाएगा पूर्व, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर दक्षिण और ये हो जाएगा इसका पश्चिम, ठीक है। तो यहाँ पर दक्षिण की ओर मुंह करके खड़ा होगा तो यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, इसके ठीक पीछे उत्तर दिशा होगी, इसके लेफ्ट में देखिए पूर्व दिशा होगी और इसके राइट में क्या होगा, पश्चिम होगा। तो यहाँ पर हमें कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर जब उत्तर दिशा की ओर मुंह होगा तब राइट में होगा पूर्व, लेफ्ट में होगा पश्चिम और सामने की ओर होगा उत्तर और पीछे की ओर होगा दक्षिण, ठीक है। तो इन बातों का भी हमें ध्यान रखना है। तो इसी बेसिक के आधार पर दोस्तों आगे आने वाले वीडियो में हम इसके क्वेश्चन सोल्व करेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आगे आने वाले वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। मैं मिलता हूं आपसे इसी की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।